हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani। हमारा चैप्टर कंटिन्यू चल रहा है कैश बुक का। तो कैश बुक की कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मैंने आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो पीछे वाली वीडियोस के अंदर हम कुछ स्पेशल टॉपिक्स डिस्कस कर चुके हैं, like dishonour of a cheque, और चेक अगर कोई हमारा आता है और हम उसको सेम डे बैंक में डिपॉजिट करा दें या नेक्स्ट डे बैंक में डिपॉजिट कराएं तो उसको हम कैसे डील करेंगे, कॉन्ट्रा ट्रांजैक्शंस क्या होती हैं, तो ये सारे टॉपिक्स हम डिस्कस कर चुके हैं। तो अब हम कुछ स्पेशल ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करने जा रहे हैं। ये payment by cheque, amount for personal use, interest and dividend का topic, and then amount directly deposit into our bank. तो ये छोटे छोटे टॉपिक्स हैं, बहुत डिटेल्स में हमको समझने होंगे क्योंकि ये टॉपिक्स आगे practical questions में हमें काम आने वाले हैं। क्योंकि double column cash book के अंदर हमारा जो कैश और बैंक का कॉलम है उसके अंदर हमें एक साथ डीलिंग करनी होती है। तो फर्स्ट टॉपिक आइए डिस्कस करते हैं। अगर हम कोई पेमेंट चेक से करते हैं तो मान लीजिए आपने कोई सैलरी देनी है या कोई इलेक्ट्रिसिटी का बिल पे करना है या आपने किसी को रेंट पे करना है, वो रेंट अगर आप कैश में पे करते हो तो वो अमाउंट आपका कैश कॉलम में आ जाएगा और सामने एक्सपेंस का नेम। मान लीजिए आपने कोई रेंट पे किया है तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, रेंट अकाउंट। तो अगर आपने कोई रेंट कैश में पे किया है तो आप यहाँ पर कैश लिख दोगे, पर अगर आपने उस रेंट की पेमेंट या कोई एक्सपेंस की पेमेंट आपने चेक से की है तो डेफिनेटली आपका वो अमाउंट यहाँ पे आ जाएगा। और ऐसा भी हो सकता है कि कुछ अमाउंट आपने कैश में पे किया हो और कुछ आपने चेक से पे किया हो, तब आपको दोनों कॉलम्स का यूज करना होगा। मान लीजिए रेंट आपने पे करना था पंद्रह हजार का, आपने पांच हजार कैश में पे किया और दस हजार का आपने सामने वाले को चेक पकड़ा दिया, तो आप दोनों कॉलम्स को यूज कर पाओगे। और इसी तरह से मान लीजिए हमें किसी पार्टी को पेमेंट करनी है, किसी पर्सन को हमें पेमेंट करनी है, हमारा कोई सप्लायर है या हमारा कोई क्रेडिटर है, अगर हम उसको पेमेंट करें तो क्या उस पर्सन का नेम आ जाएगा। मान लीजिए मैंने बी को दस हजार रुपए देने थे, अगर मैं जनरल एंट्रीज करूं तो क्या करूंगा, B debit to bank account. और यही ट्रांजैक्शन अगर मुझे अब कैश बुक में रिकॉर्ड करनी हो तो मैं क्या करूंगा, क्या लिखूंगा, बाय बी, कि बी को मैंने दस हजार रुपए का चेक दे दिया। इसका मतलब है कि आपका बैंक बैलेंस अपने आप कम हो जाएगा कैश बुक में। तो अगर आप किसी पार्टी को चेक देते हो तो डेफिनेटली आपका बैंक बैलेंस कम होने वाला है। पार्टी का नेम यहां लिख देना। कैश में पेमेंट करते हो तो कैश आ जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट ट्रांजैक्शंस।
अगर प्रोप्राइटर ने, बिजनेसमैन ने पर्सनल यूज के लिए पैसा निकाला है, उसको हम क्या बोलते हैं? ड्राइंग। अब अगर वो ड्राइंग कैश में करता है, अगर वो ड्राइंग्स कैश में करता है तो डेफिनेटली आप कैश के कॉलम में अमाउंट लिख दोगे। अगर उसने पर्सनल यूज के लिए पैसा, पर्सनल यूज के लिए पैसा अगर उसने फर्म के बैंक से निकाले हैं, फर्म के बैंक अकाउंट से निकाले हैं, तो डेफिनेटली वो अमाउंट आप यहां लिख दोगे बैंक के कॉलम में। तो ड्राइंग्स अगर कैश में की है तो कैश के कॉलम में, अगर बैंक से की है तो बैंक के कॉलम में अमाउंट आ जाएगा। सामने क्या लिखना होता है? By drawings account. नेक्स्ट देखिए, अगर बैंक हमें इंटरेस्ट देता है या बैंक हमारी तरफ से कहीं से डिविडेंड रिसीव करता है तो आप सोचकर देखिए आपका बैंक बैलेंस इंक्रीज हो जाएगा। आपका बैंक के अंदर ऑलरेडी 10 लाख रुपए डिपॉजिट है, आपके बैंक के अंदर 10 लाख रुपए पहले से डिपॉजिट है। अब बैंक को कहीं से आपकी तरफ से डिविडेंड रिसीव हुआ है तो सोचकर देखो आपका बैंक बैलेंस अपने आप इंक्रीज हो जाएगा। तो बैंक बैलेंस जितने से इंक्रीज हो जाएगा वो अमाउंट यहां लिख देना और सामने क्या लिख देना, बाय डिविडेंड अकाउंट। डिविडेंड की वजह से पैसा आया है तो आप डिविडेंड लिख देना, तो आपका बैंक बैलेंस अगर इंक्रीज हो गया है तो बैंक के कॉलम के अंदर अमाउंट लिख देना। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आप पासबुक चेक करते हो तो क्या मिलता है कि बैंक ने आपको इंटरेस्ट दिया हुआ है। तो जब जब बैंक आपको इंटरेस्ट देता है तो आपका बैंक बैलेंस इंक्रीज हो जाता है। तो उस केस में आप डिविडेंड की जगह पे क्या लिख दोगे, टू इंटरेस्ट। तो अगर बैंक आपको इंटरेस्ट देता है या डिविडेंड कहीं से रिसीव करता है तो डेफिनेटली आपको डेबिट साइड में बैंक कॉलम में अमाउंट लिखना है और सामने उस टॉपिक का नेम। इसका रिवर्स भी हो सकता है। मान लीजिए बैंक ने आपसे इंटरेस्ट चार्ज कर लिया या कोई बैंक के चार्जेस हैं तो उससे आपका बैंक बैलेंस कम हो जाता है। क्योंकि कभी-कभी हम जब पासबुक चेक करते हैं तो आपको पता है एटीएम के चार्जेस कटे हुए होते हैं या बैंक ने आपसे इंटरेस्ट चार्ज कर लिया या कोई और कोई ट्रांजैक्शन की आपने फालतू की जिसकी वजह से बैंक ने आपके अकाउंट में से 20-50 रुपए कट कर लिए, तो उन ट्रांजैक्शंस की वजह से क्या होगा, आपका बैंक बैलेंस कम हो जाएगा। तो वो रीजन क्या है, सामने यहाँ रीजन लिख देना। तो मान लीजिए आपको बैंक चार्जेस लिखने हैं या एटीएम का एक्सपेंस लिखना है तो आप यहाँ पे मेंशन कर देना उस एक्सपेंस का नेम और आपका बैंक बैलेंस कम। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन देखिए, अगर कोई पर्सन हमारे अकाउंट में, अगर कोई पर्सन हमारे अकाउंट के अंदर डायरेक्ट पैसा जमा करा देता है तो क्या होगा, सोचकर देखिए।
राम से आपने पैसे लेने थे पचास हजार, राम ने आपके बैंक के अंदर पैसा जमा करा दिया और बैंक ने आपको इन्फॉर्म किया या आपके मोबाइल के अंदर एसएमएस आ गया कि भाई आपके अकाउंट के अंदर राम ने पैसा जमा कराया है, तो आप क्या करोगे, कैश बुक के अंदर अपनी एंट्री कर दोगे। तो आप क्या करोगे, यहाँ पर पचास हजार लिख दोगे और सामने पार्टी का नेम। तो अगर कोई कस्टमर, अगर कोई पार्टी, अगर कोई फर्म आपके अकाउंट में डायरेक्ट पैसा डिपॉजिट कर देती है तो डेफिनेटली आपका बैंक बैलेंस इंक्रीज हो जाएगा और उसका रीजन आपको सामने लिखना होगा। वो रीजन कौन है यहाँ पे, राम है। तो ये हमारी छोटी-छोटी ट्रांजैक्शंस थी, बहुत खास टॉपिक थे। तो नेक्स्ट वीडियो से हम कुछ और ट्रांजैक्शंस भी रिकॉर्ड करना सीखेंगे कैश बुक की हेल्प से ही। तो मिलूंगा मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में। यहाँ तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।